दोस्तों आज बनाने वाले हैं हलोगाई स्टाइल ब्रैट पकोडे और इस ट्रिक के साथ आप बनाना जो तेल ब्रैट पकोडे में रह जाता है वो बिल्कुल भी ब्रैट पकोडे में आपको दिखेगा नहीं तो इस ट्रिक को आप अजमा कर देखना और ब्रैट पकोडे एक लेना है greater और greater से क्या है इनको evenly इनको grate कर लेना है grate करने से होगा ये बिल्कुल evenly जो है इनकी shape आएगी और foldने से क्या है अगर आप smash करते हैं तो उसमें गुठिलिया सी रह जाती है तो आप grate करें यहां आप देख सकते हैं मार पास जितने भी आलू थे हमने उनको grate कर लिया है और दोस्तो अब बारी है fry करने की तो पैन में हम थोड़ा सा इसमें oil डालेंगे और oil को अच्छी तरह से गरम कर लेंगे तो तेल जो है वो हमारा गरम हो चुका है आप डालेंगे आदा चमच इसमें साबुत जीरा थोड़ा सा चॉप जिंजर थोड़ा साबुत धनिया और थोड़ी सी चॉप ग्रीन चिली डालेंगे और उसके बाद थोड़ी सी इसमें हींग डालेंगे दोस्तो और इसको अच्छी तरह से fry कर लेंगे यहाँ पर जो flame है वो normally रहनी चीए flame जो है वो low ही होनी चीए क्योंकि अगर आप high heat पर अगर इसको आप बनाते हैं तो मसाले के जो जलने के chances हैं वो बहुत ज़ादा होते हैं और आप high heat पर इसको control नहीं कर पाऊगे तो आप इसको low flame पर ही बनाएं अच्छी तरह से fry करने के बाद दोस्तों अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा धनिया पाऊडर आदा चमच और उसके बाद आदा चमच कश्मीरी लाल मिर्च थोड़ी नॉर्मल लाल मिर्च पाऊडर थोड़ी सी हल्दी थोड़ा गरम मसाला और आदा चमच इसमें नमक डालेंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से mix कर लेंगे और fry करेंगे और सभी चीज़ी अच्छी तरह से fry हो चुकी हैं अब जो हमारे पास grated आलू थे वो आलू हम इसमें डाल देंगे और इन आलू को अच्छी तरह से mix करेंगे, fry करते हुए आपर आलू जो हैं अच्छी तरह से fry हो चुके हैं, आप उपर से sprinkle कर देंगे इसमें green coriander और इनको भी अच्छी तरह से mix कर लेंगे तो आलू अगर हैं अच्छी तरह से mix हो चुके हैं और अब बारियाती है bread की तो सबसे पहले हम bread के जो ये किनारे हैं, ये किनारे हटा देंगे क्योंकि ये थोड़ी से कड़क होते हैं और अच्छी तरह से fry नहीं हो पाते किनारे हटाने के बाद दोस्तों इनको बिल्कुल स्टैबल कर लेंगे bread के जो ये पीस हैं और इनके उपर जो हमने मसाला बना कर तियार कर रहा था वो मसाला अब हम bread पे उपर रख देंगे और इसको चमच की सायता से उपर फैला देंगे और उसके बाद उपर से इसको पैक कर देंगे और अब चाकू की सायता से इसको कट कर लेंगे इस तरीके से अब ये हमारे पास दो पीस बनकर तियार है बट अब हम इसको चार पीस में डिवाइड करेंगे तो एक पीस में से हम फिर दो पीस में से त्यार कर लेंगे इस तरीके से तो एक bread में से हम चार पीस बनाएगे तो हम बनाएगे mini bread पकोडा दोस्तों हमारे पस जतनी भी bread थी उनको हमने cut करके slice में हमने इखटा करके plate में रख दिया है और अब बारी आती है बेसन के बैटर बनाने की तो सबसे पहले यहाँ पर हम दो कटोरी बेसन लेंगे और उसके बाद इसमें डालेंगे थोड़ी सी हल्दी एक चमच नमक थोड़ी सी अजवाइन और थोड़ा सा बेकिंग सोड़ा और थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर इसमें सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि सारी चीजे बेसन में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए और अब थोड़ा थोड़ा पानी करके इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे थोड़ा थोड़ा पानी डालते रहेंगे और इसको अच्छी तरह से mix करते रहेंगे याद रहे जब आप इसको फैंटे तो एक दिशा में इसको अच्छी तरह से फैंटना है और मेन क्या है इसमें अभी हमें air create करनी है और इसको इस तरीके से फैंटना है कि इसमें ज़्यादा ज़्यादा हवा का सर्कुलेशन बढ़ जाए तब ही जो हमारे ब्रैट पकोड़े हैं वो अच्छे और फ्लाफी बनेंगे तो आप देख सकते हैं एक ही दिशा में इसको हमने फैंटना है आपको एक चीज और बता देता हूं इसको इतना फैट ना है कि इसका जो येलो कलर है हमको इसमें वाएटिश जब तलक नज़र ना आए तब तक फैटते ही रहना है तब आप देखना fluffy बनेंगे, super fluffy बनेंगे और बड़िया बनेंगे आपके जो bread पकोड़े हैं ये sign है और यहाँ आप देख सकते हैं बैटर की जो consistency है वो इस तरीके से होनी चीए और यहाँ हम एक bread piece उठाएंगे उसको अच्छी तरह से dip करेंगे बेशन में और इसी दरौन हमने तेल जो है वो गरम कर लिया था अब bread पकोड़े को हम तेल में छोड़ देंगे यहाँ पे जो heat होगी वो medium होनी चीए नॉर्मल heat नहीं होनी चीए नहीं तो bread पकोड़े नीचे बैठ जाएंगे और नीचे ही चिपक जाएंगे तो आप याद रखें तेल अच्छी तरह से गरम होना चीए और उसके अंदर हम regular dip करके bread पकोड़े छोड़ते रहेंगे और जब bread पकोड़े एक साइड से सिख जाएं तो उसको तुरंध हम पलट देंगे और यही प्रोसेस जो है हम फ्राई करने के दोरान regular करते रहेंगे जब तक कि हमारे bread पकोड़ों में अच्छा कलर ना आज है और यहां आप देख सकते हैं जो bread पकोड़ों का color था वो हलका चेंज हो चुका है और हमारे जो bread पकोड़े हैं वो सिकर तैयार हैं अब इनको बारी है निकालने की तो इनको कड़ाई में से निकालकर हम प्लेट में रख लेंगे और प्लेट में हम tissue paper जरूर लगा लेंगे ताकि जितना भी excess oil होगा वो tissue paper उसको soak कर लेगा दोस्तो मुझे जो bread पकोड़े पसंद है वो है tomato ketchup के साथ बाकी आप comment करकर जरूर बताएं आपको किस चट्नी के साथ bread पकोड़े पसंद है तो उस चट्नी को हम बना कर जरूर दिखाएंगे और दोस्तो इसी के साथ हमारी जो वीडियो है वो बनकर तैयार है comment करकर जरूर बताएं आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको ज़्यादा ज़्यादा share करें like करें comment करें और channel को subscribe करें मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ thank you for watching